भूत पिसाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे हनुमान जी का नाम लेने से सभी तरह के कस्ट मिट जाते हैं मानेता है कि सभी देवी देवताओं में केवल हनुमान जी ही आज धर्ती परशा शरीर मौजूद है राम भक्त हनुमान को शिव का ग्यारवा रुद्र रूप माना जाता है वैसे तो भारत में हनुमान जी के कई मंदिर है लेकिन आज हम आपको उन मंदिरों के बारे में बदाने जा रहे हैं जहां हनुमान जी पंचायत का फैसला करते हैं प्रेमियों का मिलन कराते हैं, शादिया करवाते हैं और यहां तक की इश्क का भूत भी उतारते हैं। भक्तों की बजरंग बली पर बहुत ही घहरी आस्ता और श्रद्दा होती है। तो आए जानते हैं इन मंदिरों के बारे में। नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं यूटूब चैनल अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूरिएगा। लोगों का विश्वास है कि हनुमान जी की किरपा से विवाद में आने वाली सारी बादाएं दूर हो जाती है। मानेता है कि जो भी भक्त हनुमान जी को लाल गुला भेट करते हैं, हनुमान जी उनकी मनुकामनाय पूरी कर देते हैं। तेलंगाना के खंमम जिले में हनुमान जी का एक प्राचीन मंदिर है। ये एक लौता ऐसा प्राचीन मंदिर है जहां बजरंग बली पत्नी सुर्वचल्ला देवी के साथ पूजे जाते हैं। सुर्वचल्ला सुरिदेव की पुत्री थी। माननेता है कि इस मंदिर में आकर जो दमपत्ति हनुमान जी संग उनकी अर्धांगनी के दर्शन करते हैं। उनके वैवाईक जीवन में प्रेम और मधुरता बनी रहती है। लोगों का मानना है कि जिन लोगों ने वैवाईक जीवन में तनाव और परिशानियां चल रहे होती हैं। उन्हें यहां आकर दर्शन अवश्य करने चाहिए। हनुमान जी सभी बादाओं और समस्याओं से मुक्ति दिलाते हैं। 36 गड़ के बिलावसपुर्श शहर के नगर पारा इलाके में 80 साल पुराने बजरंग पंचायत मंदिर में हनुमान जी की पंचायत लगती है। यहां के लोग विवाद होने पर लोग कुलिस या कोट में जाने की जगए अपनी अर्जी बजरंग बली के इस मंदिर में लगाते हैं। फिर यहां की पंचायत संकट मोचन के फैसले को ही शाक्षी मान कर फैसला कर दी है। लोगों में विश्वास है कि पंचायत के फैसले में हनुमान जी का आदेश होता है। इसलिए सभी लोग फैसले का सम्मान करते हैं। फैसले लेने के साथ ही धार्मिक एवं परिवारिक कारे इस मंदिर में आकर हनुमान जी के आशिरवात के बिना नहीं किया जाता है। जहां प्रेमियों के सिर से प्यार का भूत उतारा जाता है। दरसल जो प्रेमी जोड़े इश्क के गिरफतार होते हैं। उनके घरवाले उनके सिर पर सवार इश्क का भूत उतारने यहां लाते हैं। जो लोग मानते हैं कि कोई व्यक्ति किसी के वश में चलते प्रेम में पढ़ जाते हैं। तो उसके लिए मंदिर में विशेज दिन पर पूजा की जाती है। मंदिर के पुजारी प्रेमियों के परिजनों को कुछ उपाय बताते हैं। कहा जाता है कि बताय गए उपाय अपनाने पर आशिकों के उपर से प्यार का भूत उतर जाता है। जिस वज़य से प्रेमियों जोड़े यहां आने से बहुत ही बहबीत रहते हैं। दोस्तों क्या आपने पहले कभी इन मंदिरों के बारे में सुना था। अगर हां तो हमें कमेंट बॉक्स की माद्यम से जरूर बताईएगा। मैं जल्दी मिलता हूं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार। टेक केर।